वाह गुरुजी का खालसा, वाह गुरुजी की फते, तुसी वेख रहे हो कथा गुर्बानी विचार संगर जी आज दे समय वेच गुरुता बहुतने, पर सच्चे गुरुदी प्राप्ती कि में होवे गुरुदा महतव साधे जीवन वेच पचपन तो ही शुरू हो जानदा है अते जे गहराई नाल वेख्या जावे, ता साधे मापयो, साधे पहले गुरु हुन देने ओसा नू तुरना, बोलना, कई सिख्यामा देने जदो बच्चा स्कूल जानदा है, ओदो उस दे हनेरे पर जीवन वेच ग्यान दी रोशनी ओदे गुरु लेँंदे हन अते उसनू शिक्षा देन दे हन जीदे नाल वड़ा हो के, डाक्टर, इंजीनियर अध्या पकजा चंगा इनसान बनदा है जदो इनसान वड़ा हुंदा है, ओसन सारिक चमेल्या में विच उलद जानदा है उसनू कदे प्रवार दी चिंता, कदे वपार दी चिंता, सताउन लग जानदी है ओ मो माया विच बनने आ जानदा है उसनों ये डर सताउन लाग जानदा है जे आज उसनों कुछ हो गया ते बच्चेयां दी पड़ाई करदा खर्चा माप्यों दी सेवा कौन करेगा ये सारे कम उस दाई डर उसनों बार बार ए सोचनली मजबूर कर देंदा है हुन उस व्यक्ति नों अपना मन शानत करन लई गुरू दी जरूरत पइंदी है जप जी सैविच गुरू जीनों फरमाया है के रबनु पौन लेई वी गुरू दी जरूरत पइंदी है रब नु गुरू दे रही ही पाया जन्दा है हुन सवाल ए है कि गुरू किस नु बनाया जावे कि में मनीगे के दुज्या व्यक्ती गुरू बनु लो न दे कबल है जो सवाल अज़ सार यां दे मनवेच है इह सवाल दे जवाब दे लई एक हम गुर्णानक देवजी ने अपने जीवन कालतों शुरू कर दिता सी रब रहिंदा किते है ओ दिखदा किमेदा है इत्थे तक किसनों किते पाया जा सकता है ये सारियां गलना गुरू जी ने गुर्बानी राही संसार तक पहुंचाईया हन पर एक हम एना काट नहीं सी के मनुख दे एक जीवन कालवेच पूरा किता जा सके गुरू जी दिया चार परशाया गुरू अंगदेव जी गुरू अमरदास जी गुरू रामदास जी अत्टे गुरू अर्जन देव जी सार्याने मिलके मनुख दे पलेली गुर्बानी नू लिखिया सिख गुरुआ दे बिना किसे जात पाते तरम्दा पक्ष ले बिना सब तरमाते जातियां दे संता दी बानी नू गुर्बानी विच पाया है पावेयो संत रविदास जी होन संत कबीर जी जाँ शेक फरीड जी होन हर संत गुरुदिया सिख्यावा मोतियां वांगुसी अते उन्ना मोतियां नू माला विच परोया शिरी गुरु अर्जन देव जी ने अते उन्ना तो बाद शिरी गुरु गोविन सेंग जी ने मिलां 1708 विच नंदेड विखे शिरी गुरु गर्ण सहीब नू गुरु गद्धी सौंब दिती शिरी गुरु गर्ण सहीब विच सारे तरमादे संतादिया बाणिया शामिलने पर असी शिरी गुरु गरन हैब दा अनसरन ना करके दुज्जे गुरुँआ दा अनुसरन कर देने हा जो सनसारिक मुम आया विच लुपतने जे कोई ए मंद ऐ के शिरी गुरु गरन सैब जी सिर्फ सिखादे गुरुहन ताए सही नहीं है तुशी शिरी बगवत कीता कुरान पड़ो पर जे शिरी गुरु गुरंद सहीम नू छाड़के जा एना महान पुस्तका नू छाड़के किसे आली शान पंडाल वेच बैके किसे एमेदे मनुख नू सुन रहे हो जो वड़ियां वड़ियां गड़ियां वेच को मदा है ते तहान नू गल्त ग्यान दे रहे है ओ ग्यान नू तुसी अपने जीमन वेच ना लियाओ सिख तरम विच अमरत वेले नू नाम सिम्रंदा सब तो वदिया समामन्या गया है अम्रत वेले गुरु नू याद करन दी सिख शिरी गुरु नानक देव जी ने दिती है अते शिरी गुरु गोबिन सिंग जी ने इसनू सिख तरमदा सब तो महत्तमपूर्ण नियम बना दिता है उन्ना ने अपने सिख नू स्वेरे अम्रत वेले उठके इशनान करके गुरुबानी पाठ करनू के है ए समा गुरु नाल जुडन लई सब तो वदिया समा दस्या गया है पर कईया इंसान नावेच अम्रत वेले उठन दी इच्छा शक्ती नहीं हुंदी ता कोशिश करो गुरु जी दी सिखाई सिख्यामा विचों किसे एकदाते अनुसर्न करिये जिवें की पहली शिख्षा अपनी कमाई इमानदारी दी रखो दू जी सिख्या अपनी कमाई दा दस्वा हिसा किसे पोने दे काम विच लाओ ती जी अमरत वेले उठो चुथी गुर्बानी नुँ हमेशा याद रखो अते पंजवी मनुखी सेवा मन तो करिये गुरु जी हमेशा कहिं दे सन जे तुसी रबनु पोना चौन दे हो ता सब तो पहला ए विश्वाश करो की रब है विश्वाश होना बहुत जरोरी है गुरु अंगत देव जीनु गद्धी सुपन तो पहला गुरु नानक देव जीने सारे यादिया प्रिख्यामा लेया पावेव पाई मर्दाना सी पाई बाला पाई लेना पावेव ना दे अपने ही पुत्तर सन बाबा शिरी चान जी दी गुरु नु पोँण दी रह उनना तो विप्रिख्यामा वेच ओस्था ना पावे शक्क्या जो पाई लेना जीने पाया इस वज़ा तो ही गुरु नानक देव जी ने पाई लेने नु क्या तूसी मेरे अंग हो इस करके उन्नानू गुरू अंगत देव जी दा नाम दिता गया ते अपनी गद्धी उन्नानू दे दिती वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते